गुड मानिंग स्टुडेंट मैं विजय चन्द एलेक्ट्रिकल इंजिनिंग डिपार्टमेंट राधा वल्लब ग्रूप आफ इंस्टिटूशन आज मैं यूडबल एटी का अगला टॉपिक लेकर आया हूं जिसका नाम है एकोनॉमिक लोड डिवीजन आफ बिट्विन पावर स्टेशन का मतलब क्या है सपोज करिए और यह कैलकुलेट हम कैसे करते हैं एकोनॉमिक लोड डिवीजन के लिए पावर स्टेशन की टोटल कास्ट जो है वह मिनिमम होनी चाहिए इसके लिए दोनों पावर स्टेशन की इंक्रिमेंटल कास्ट और फ्यूल कास्ट में कहने का ताथ पर यह है कि सबर करिये कि हमारे पास दो सबसुरी दो पावर जे लिग連डरी इंग इस टे चत clot से तोनों पावरण सिर्टHello सिर्टं से हमें क्या करना है कि लोड को एकHow दएनि हैं अब जब लोड को हमको सपलाई देनी हैं तो दोनों जो आपके सब आफ पावर स्टेशन से जेनरेटिंग स्टेशन है उनकी जो टोटल कास्ट होनी चाहिए क्रेमेंटल कास्ट या फिर फिल या पास में जब बराबर होगी तभी हमारा जो लोड का कॉन्जपरे करा है यह फिर जो लोड को हम सब्लाई कर रहे हैं वह most economical होगा कहने का तात्पर यह है तो अब हम यहाँ पर एक टर्म आ रहा है incremental cost अब incremental cost होती क्या है incremental cost को ने फार्मूला के द्वारा हम define कर सकते हैं जो की होता है आपका c equal to a plus bp plus cp square तो a b c और यह तीनों आपके constant हैं तथा p क्या होता है जो हमारे power station के द्वारा active power generate होती है आई अब हम इसके कर्व को देख लेते हैं यह कर्व जो है यह equation हमारा जो है hyperbola को represent कर रहा है क्योंकि second order equation है तो cost और power के भी जो graph बन रहा है हमारा यह सो हो रहा है तो चलिए यहां पर हमारा एक derivation आता है तो यहां पर देखते हैं यहां पर दो हमारा generating station है जीवन और जीटू यह बस के द्वारा connect है और हमारा यहां पर total load demand है उसे हमने PD से सो किया हुआ है जीवन के द्वारा जो हमारा एक्टू पावर है वो पीवन है और जीटू के द्वारा में हमारा जो एक्टू पावर है वो पीटू है तो यहां पर जो generator जीवन की incremental कॉस्ट होगी incremental कॉस्ट मतले मैंने चेंज विद रिस्पेक्टू माइनोड पावर इंक्रिमेंट आफ जेनरेटिंग इस्टेशन तो डी सीवन अपन डीपीवन और जीटू के लिए होगा आपका डी सीटू अपन डीपीटू तो दोनों आपस में क्या होने चाहिए बराबर होने चाहिए तब हमारा जो है एकनोमिक लोड डीविजन होगा या फिर टोटल कास्ट आप पावर इस्टेशन सुड़ भी मिनिमम यानि कि जो टोटल कास्ट है दोनों जेनरेटिंग स्टेशन की वह मिनिमम होनी चाहिए तो उस इस्थिती में हमारा जो लोड का डीविजन होगा वह मोस्ट एकनोमिकल होगा चलिए डेरिवेशन पर आते हैं तो हम जो हमारा यहां पर अगर हम देख सकें तो हमारा क्वास्ट का जो फार्मूला है जो डेफिनिसां से हमारा निकल कर आता है ए प्लस बीपी प्लस सीपी इसक्वायर तो हम जेनरेटिक जेनरेटर वान के लिए अगर जेनरेटिंग स्टेशन वान के लिए देखें तो हमारा क्या हो जाएगा सीवन is equal to A1 प्लस B1 प्लस C1 यह तो C2 equal to A2 plus B2 P2 plus C2 P2 square अगर टोटल काश्ट की बात की जाए दोनों generating station को अगर मिला दिया जाए तो हमारा total cost निकल कर आ जाएगा तो C is equal to क्या हो जाएगा हमारा C1 plus C2 अगर हम दोनों को जोड़ दें एक एक्वेशन 1 और सेकेंड को तो A1 plus A2 plus B1 P1 plus B2 P2 plus C1 P1 square plus C2 P2 square तो यहां पर जो आपका डिमांड है P D equal to कितना होगा आपका P1 plus P2 तो अगर हम यहां से P2 का मान निकाल लें तो हमारा क्या है गा पीडी माइनस P1 यह जो वैलू आ रही हमारी हम अगर इस क्वेशन में रख देते हैं तो यहां पर देखिए A1 plus A2 B1 P1 plus B2 P2 होगा ना तो पीटू की जिए हमने यह वैलू सब्स्ट्यूट कर दी और यहां पर भी हमने यह वैलू सब्स्ट्यूट कर दिया है तो फिर उसके बाद अब यह जो हमने मिनिमम की बात की कि हमारा टोटल कॉस्ट क्या होना चाहिए मिनिमम होना चाहिए तो यह है आपकी मिनिमम की कंडिशन डिफ्रेंसियैट करने के बाद हमनेтории क्या कर दिया आपका जीरू तो इस सांब्सके एक्वेसर ओकर आया हुआ हम उसको पी 1ते During क्या करने कि हमारा एक हो जाएगा तो बचेगा क्या हमारा बी वन अब हमारा अब मैंगा बीटु to P 1 के respect में अगर हम यहां करें तो हमारा यह आज जाएगा 2C1 v1 प्लस अगर्डर्यम डि फ्रेंसियेट करेंज्ञ तो यह 2 आगे आजाएगा फिर यह आएगा पिर इसका डिफ्रेंसियेशन जब हम करेंगे तो हमारे माइनश और जाए एक वर तो क्या हो हो देता है अब यह आया कहाँ से यह तो हमने calculation कर लिया फिर अगर की बात करें हमारा जो condition है यह आना चाहिए था यह आना चाहिए था तो यह कहां से आएगा चलिए आकर देखते हैं यह हमारा जो equation first है equation second है है equation first को क्योंकि यह first generating rating station का है तो P1 के रिस्पेक्ट में differentiate करेंगे और C2 को P2 के respect में differentiate करेंगे देखते हैं क्या आता है DC1 और DP2 अगर respecting me sorry DP1 के respect में differentiation करते हैं तो हमारा यह आ जाएगा और DC2 upon DP2 को अगर देखते हैं तो यह आ जाएगा तो यह value और यह value हम यहां पर देखते हैं आपस में बराबर है यानि कि DC1 upon DP1 equal to DC2 upon DP2 यानि कि generating station 1 और generating station 2 का जो incremental cost है वो आपस में बराबर है जो कि हमारा definition में की condition को fulfill करता है ठीक है okay धन्यवाद